राजिस्थान में सूर्य नमस्कार को लेकर भजनलाल सरकार के सिक्षा मंत्री मदन दिलावर ने सरकारी नोटिफिकेशन जारी कर दिया था और कहा था कि राजिस्थान के सभी स्कूलों में गैर सरकाली स्कूलों में भी सूर्य नमस्कार होगा और 15 फरवरी यानि आज के दिन हम World Record बनाएंगे हाला कि सूर्य नमस्कार को लेकर मुस्लिम समदाय राजी नहीं था मुस्लिम समदाय के लोगों का कहना था कि सूर्य नमस्कार यानि सूर्य की अराधना करना और हमारे धर्म में किसी की अराधना करना जायज नहीं है महीं सूर्य नमस्कार को लेकर विरोध के चलते आज जैपुर के गंगापोल स्कूल में ताले लगा दिये गए चैनल गेट लगाकर अंदर से ताले बंद कर दिये गए उधर 15 फरवरी को सूरे नमस्कार के लिए सिख्षया मंत्री मदन दिलावर चोहान स्टेडियम पहुचे तो हजारों बच्चों के साथ उन्होंने सूरे नमस्कार किया उधर स्कूली बच्चों का कहना था सूरे सबको एनरजी देते हैं सूरे एनरजी देने में जात पात और धर्म नहीं देखते जो लोग सूरे नमस्कार का विरूद कर रहे हैं उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए सूरे नमस्कार एक व्यायाम है और व्यायाम करना गलत बात नहीं कि एक बड़ी कॉंट्रोवर्सी चल रही थे राजिस्तान में कि यह नहीं कराई जाए क्या कहना है आपका बड़ा अच्छा लग रहा है सर सूरे नमस्कार हो रहा है जो मुस्लिम धर्म गुरू है वो यह कह रही है कि इस तरीके से जो है सूरे नमस्कार अच्छे चल आपको देख सकते हैं कि यह चछटे बच्चे हैं और यह कह रही है फिट रहने के लिए राजिस्तान में इसका विरूद हो रहा था यह तो अच्छी बात है सूरे नमस्कार सब्सक्राइब नमस्कार करने सब नमीं सही हो रहा है सूरे नमस्कार को लेकर स्कूली टीचर्स का कहना था कि सूरे नमस्कार होना चाहिए इसमें कोई गलत बात नहीं सूरे नमस्कार को लेकर अलग-अलग धरनाय बनी है लेकिन ऐसा बिलकुल नहीं कि सूरे नमस्कार का घरम से कोई लेना देना है एक तरफ चौगान स्टेडियम में सिक्षा मंत्री बदन दिलावर स्कूली बच्चों के साथ सूरे नमस्कार कर रहे थे तो दूसी तरफ सुभाय शौक सिद गंगापोल बाली का उच्च मादिमिक विद्याले में मीडिया को अलाव नहीं किया गया पुलिस के पहरे में सूरे नमस्कार हुआ यहां तक कि पुलिस मीडिया को हटाती नजर आई दरसल गंगापोल सिद सरकारी स्कूल में मुस्लिम छात्राए सूरे नमस्कार का विरोध कर रही थी मीडिया को स्कूल के अंदर जाने नहीं दिया गया और पुलिस के पहरे में ही सूरे नमस्कार हुआ